जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए भारत एवं विश्व में पहला, यानी कि भारत एवं विश्व में प्रथम, तो बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपके लिए वीडियो को लाइक करना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें। दोस्तों आज का वीडियो शुरू करने से पहले हम आपके लिए Unacademy के बारे में बताना चाहूँगा। Unacademy यहाँ पर आपके लिए लाया है Free Plan, जिसमें आपको यहाँ पर एमपी के टॉप एजुकेटर हैं, जिस टॉप एजुकेटर के माध्यम से आपको पढ़ने का सुनहरा मौका है। इसी के साथ आपको यहाँ पर 500 से ज़्यादा फ्री लाइव क्लास हैं, डाउट्स क्लियर आपका सेशन होता है और यहाँ पर 20,000 प्लस आपके यहाँ पर क्वेश्चन है, जिसमें मॉक टेस्ट हैं और जिसका एनालिसिस बताया जाता है। और भी आपके लिए यहाँ पर बहुत सारी फायदे हैं Unacademy. यहाँ पर अगर आप Free Plan एक्सेस करना चाहते हैं तो Unacademy ऐप डाउनलोड कर लें और इसमें SUMITJAIN रेफरल कोड यूज करना है। SUMITJAIN रेफरल कोड याद रखें। और एक और ज़रूरी यहाँ पर इंफॉर्मेशन है दोस्तों, Unacademy लेकर आया है आपके लिए प्लस बैच, जिसमें आपके ऑलराउंड प्रिपरेशन के लिए। जी हाँ, आप Unacademy के साथ आप अपनी मनपसंद बैच ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन के हिसाब से। इसमें से कुछ बैच आपके स्टार्ट हो चुके हैं और, और कुछ जो बैच हैं वह जल्द ही स्टार्ट हो जाएंगी और आपकी प्रिपरेशन के हिसाब से आपको बहुत मदद करने वाली हैं। और अगर आप चाहते हैं प्री प्रिपरेशन का रामबाण, तो Unacademy लेकर आया है यहाँ पर अनलिमिटेड आपके लिए 60 दिन का बैच कोर्स है। ये स्टार्ट हो रहा है आपका 4 जनवरी को। इसमें आपको पूरा प्री कोर्स revision होगा डेली दिन में और मिलेगी dedicated live MCQ session daily शाम को। इसमें एनरोल करने के लिए आप बिल्कुल भी देरी मत करें। और यहाँ पर आपको क्या है, अगर आप अपनी स्पीड में revision करना चाहते हैं तो आपके लिए यहाँ पर प्री के लिए यहाँ तो आपके लिए यहाँ पर संपूर्ण ज्ञान revision जो स्टार्ट हो रहा है आपका हो गया है 28 दिसंबर से। यहाँ आपको 270 से भी ज़्यादा रिकॉर्ड सेशन मिलेंगे और अपना revision पूरा करने के लिए। अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप डाउट क्लियर सेशन में जाकर इसका जो है doubt clear भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला भूमिगत रेलवे स्टेशन कहाँ बनाया जाएगा? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर 1, यानी कि हिमाचल प्रदेश राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत का पहला फन जोन किस रेलवे स्टेशन पर स्थापित किया गया है? क्वेश्चन नंबर 2 है, और इसका सही आंसर है विशाखापट्टनम, आंध्र प्रदेश, आपका विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन की भारत का पहला सौर रसोई वाला गांव कौन बना है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का पहला सौर रसोई वाला गांव बना है, तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि बांजा गांव बैतूल मध्य प्रदेश आपका राइट आंसर है। और अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है कि भारत का पहला वाटर पार्क कहाँ खोला गया है? तो भारत का पहला वाटर पार्क पूछा है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार, और आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर सी गुरुग्राम हरियाणा आपका राइट आंसर है। और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि अंतरिक्ष में सबसे लंबी अवधि तक रहने वाली पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बनी है, तो कौन बनी है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि क्रिस्टलीना कोच आपका राइट आंसर है। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ जाएं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी टेलीग्राम ग्रुप की, वहीं पर आपके लिए पीडीएफ और जो भी स्टडी मटेरियल रहता है वह सभी आपके लिए टेलीग्राम ग्रुप में ही उपलब्ध कराया जाता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या है अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छह कि भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ बनाया गया है? तो क्वेश्चन नंबर छह है और इसका जो सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि पटना बिहार आपका यहाँ पर राइट आंसर है। डॉल्फिन रिसर्च सेंटर पहला भारत का पटना बिहार में। अगला क्वेश्चन है क्या है कि भारत का पहला एयर प्यूरिफायर कहाँ स्थापित किया गया है? तो क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि आपका बेंगलुरु कर्नाटक राइट आंसर है विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ है यहाँ पर कि भारत का पहला भारत का सबसे बड़ा वायु गुणवत्ता निगरानी नेटवर्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर आठ का वह विकल्प नंबर बी यानी कि मुंबई आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है मुंबई, मुंबई सही आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन है अपने यहाँ पर कि देश का पहला प्लाज्मा बैंक कहाँ खोला गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है तो देश का पहला प्लाज्मा बैंक कहाँ पर खोला गया है? यह खोला गया है आपका कहाँ पर? दिल्ली यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस, भारत में डायनासोर पार्क किस राज्य में खोला गया है? भारत में डायनासोर पार्क जो खोला गया है वह कहाँ पर खोला गया है? तो आपका सही आंसर है गुजरात यानी कि विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है। भारत की पहली बैटरी चालित सिटी बस सर्विस की शुरुआत कहाँ की गई है? तो क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर है आपका क्या है? क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर विकल्प नंबर सी यानी कि नई दिल्ली, नई दिल्ली आपका राइट आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन है कि भारत का सबसे लंबा एक्सप्रेस वे किस दो शहरों को जोड़ जोड़ेगा? तो किस दो शहरों को जोड़ेगा?
तो क्वेश्चन नंबर 12 का सही आंसर है नई दिल्ली और मुंबई आपका सही आंसर है, नई दिल्ली और मुंबई। क्वेश्चन नंबर तेरह, भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय कहां पर खोला जाएगा? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय। क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर है बड़ौदा गुजरात आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि भारत भारत में हाथियों के लिए पहला जल चिकित्सा चिकित्सालय कहाँ खोला जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का यहाँ पर सही आंसर है क्या है? मथुरा उत्तर प्रदेश आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 है, क्या है कि भारत का पहला आधार सेवा केंद्र कहाँ खोला जाएगा? क्वेश्चन नंबर 18 है, तो क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर डी दिल्ली और विजयवाड़ा आपका यहाँ पर राइट आंसर है। दिल्ली और विजयवाड़ा में जो है U I D A I द्वारा चालित पहला आधार सेवा केंद्र हुआ शुरू हुआ है। और अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री हवाई अड्डा कौन बन गया है? तो कौन बन गया है यह बताना क्वेश्चन नंबर 19 है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसका सही आंसर इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपका यहाँ पर राइट आंसर है, विकल्प नंबर एक। दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को भारत का पहला single use plastic free plastic रहित हवाई अड्डा घोषित किया है। अगला क्वेश्चन है कि वर्ष 2021 तक भारत का पहला डिस्चार्ज शहर कौन बन जाएगा? तो यह क्वेश्चन नंबर 20 है और इसका जो सही आंसर है विकल्प नंबर एक ग्रेटर ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, 2022 तक प्राकृतिक तरीके से खेती करने वाला देश का पहला राज्य बन जाएगा, तो कौन सा वह राज्य है? क्वेश्चन नंबर 21 का राइट आंसर है हिमाचल प्रदेश, विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर। हिमाचल प्रदेश 2020 में बनेगा प्रकृति तरीके से प्राकृतिक तरीके से खेती करने वाला राज्य। हिमाचल को वर्ष 2022 तक प्राकृतिक तरीके से खेती करने वाला प्रदेश बनाने का लक्ष्य रखा गया है। क्वेश्चन नंबर 22 है कि भारत का पहला हीरा संग्रहालय कहाँ खोला गया है? तो क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर आपका यहाँ पर है विकल्प नंबर डी यानी कि खजुराहो, जो कि कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। और खजुराहो की जो मंदिर है बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला ब्लॉकचेन जिला कौन सा कौन बना है? तो क्वेश्चन नंबर 23 का राइट आंसर आपका यहाँ पर है क्या है? विकल्प नंबर एक यानी कि हैदराबाद। हैदराबाद आपका सही आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत में अनुबंध खेती लागू करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है, कौन सा है? यह आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24 और इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 24 का विकल्प नंबर डी यानी कि तमिलनाडु। तमिलनाडु आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, देख लें अगला क्वेश्चन क्या है आपका भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन कहाँ चलाई गई? तो पश्चिम बंगाल, गुवाहाटी, असम, चेन्नई, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। तो क्वेश्चन नंबर 25 का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक, यानी कि पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार सबसे स्वच्छ शहर कौन सा बना है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपका सही आंसर है क्या है? इंदौर, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। विकल्प नंबर बी बिल्कुल सही बताया है। वर्ष 2020 के स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कारों की घोषणा कर दी गई है, जिसमें इंदौर ने लगातार चौथी बार चौथी वर्ष से भारत का सबसे स्वच्छ शहर होने का अपना दर्जा बनाए रखा है। और एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों के लिए सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार इंदौर, मध्य प्रदेश, सूरत और गुजरात और नवी नई मुंबई महाराष्ट्र आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, देश के पहले खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का उद्घाटन किया गया है। क्वेश्चन नंबर 27 है आपका यहाँ पर और इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 27 का विकल्प नंबर एक कटक उड़ीसा आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 28, भारत का पहला कार्बनिक कार्बन पॉजिटिव गांव कौन बना है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का पहला कार्बन पॉजिटिव गांव बना है। क्वेश्चन नंबर 28 का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि फेइंग मणिपुर आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्या है अगला क्वेश्चन? तो देख लें, अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला गिद्ध प्रजनन और संरक्षण केंद्र कहाँ खोला जाएगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का पहला गिद्ध प्रजनन और संरक्षण केंद्र खोला जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 29 का सही आंसर विकल्प नंबर एक उत्तर प्रदेश यूपी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। और अगला क्वेश्चन है, क्या है आईएसओ सर्टिफिकेशन प्राप्त करने वाला भारत का पहला रेलवे स्टेशन कौन बन गया है? क्वेश्चन नंबर 30 और इसका सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि गुवाहाटी असम आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर इकतीस, भारत का पहला गार्बेज कैफे कहाँ खोला जाएगा? तो भारत का पहला गार्बेज कैफे खोला जाएगा कहाँ पर? अंबिकापुर छत्तीसगढ़ आपका यहाँ पर राइट आंसर है, विकल्प नंबर सी सही आंसर है। अगले क्वेश्चन देख लेते हैं कि भारत का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो यह स्थापित किया जाएगा क्वेश्चन नंबर बत्तीस का राइट आंसर विकल्प नंबर बी बिहार भागलपुर आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है अपना यहाँ पर कि भारत का पहला समुद्री संग्रहालय कहाँ खोला जाएगा? क्वेश्चन नंबर तैतीस है और इसका सही आंसर है लोथल गुजरात आपका यहाँ पर राइट आंसर है, लोथल गुजरात।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, भारत का पहला हेल्थ एटीएम कहाँ खोला जाएगा? क्वेश्चन नंबर चौंतीस है और इसका सही आंसर है विकल्प नंबर एक, लखनऊ उत्तर प्रदेश आपका राइट आंसर है। लखनऊ उत्तर प्रदेश में भारत का पहला हेल्थ एटीएम खोला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्री करने वाला पहला देश बन गया है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्री करने वाला पहला देश बन गया है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस का सही आंसर है लक्समबर्ग आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर सी यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला रोबोट रेस्टोरेंट कहाँ खोला जाएगा? क्वेश्चन नंबर है छत्तीस, भारत का पहला रोबोट रेस्टोरेंट कहाँ खोला जाएगा? तो इसका सही आंसर है विकल्प नंबर सी चेन्नई तमिलनाडु आपका राइट आंसर है। भारत में तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में पहला रोबोट रेस्टोरेंट खुला था, जिसमें रोबोट खाना परोसते थे। यह रेस्टोरेंट चेन्नई के पौष इलाके महाबलीपुरम में खोला गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत के सबसे बड़े चरखे का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इस चरखे का उद्घाटन किया गया है, कहाँ पर किया गया है? क्वेश्चन नंबर सैंतीस का सही आंसर नोएडा उत्तर प्रदेश आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, नोएडा उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, क्या है कि स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में राजधानियों की श्रेणी में किस राजधानी को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसका सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि दिल्ली आपका यहाँ पर राइट आंसर है। दिल्ली विकल्प नंबर एक सही आंसर है। दिल्ली जो है राजधानी की जो श्रेणी में दिल्ली को पहला स्थान हासिल हुआ है। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला गार्बेज क्लिनिक यानी कि ई कचरा कहाँ खोला गया है? तो आपका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर उनतालीस का वह है, क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर डी यानी कि भोपाल मध्य प्रदेश आपका सही आंसर है, जो भोपाल यहाँ पर सही आंसर है। इथेनॉल से चलने वाली भारत की पहली बाइक कौन सी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इथेनॉल से चलने वाली भारत की पहली बाइक जो है वह है आपकी कौन सी है? ए, आपका सही आंसर है टीवीएस, आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। टीवीएस मोटर ने जो है इथेनॉल से चलने वाली देश की पहली बाइक है टीवीएस अपाची आरटीआर आरटीआर दो सौ आई एफ आई जो है यह जो है जो आपकी इथेनॉल से चलने वाली गाड़ी है। देश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय कैंसर संस्थान कहाँ खोला गया है? देश का पूछा है तो देश का जो खोला गया है वह कहाँ पर खोला गया है? क्वेश्चन नंबर इकतालीस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर बी हरियाणा। हरियाणा आपका सही आंसर है। आनंद बई हरियाणा के झज्जर में आज देश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय कैंसर संस्थान शुरू होने जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुरुक्षेत्र से वीडियो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इसका उद्घाटन करेंगे। और अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला स्पेस टेक पार्क कहाँ खोला गया है? क्वेश्चन नंबर बयालीस है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है।
इसका सही आंसर विकल्प नंबर एक तिरुअनंतपुरम केरल आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक। भारत का पहला सीएनजी टर्मिनल कहाँ खोला जाएगा? तो भारत का पहला सीएनजी टर्मिनल जो खोला जाएगा यह कहाँ पर खोला जाएगा? क्वेश्चन नंबर तैतालीस, तो भावनगर गुजरात आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है। भावनगर दुनिया का पहला कंप्रेस्ड नेचुरल गैस टर्मिनल बन जाएगा क्योंकि सरकार ने 1900 करोड़ रुपए की ब्राउनफील्ड परियोजना को अपनी मंजूरी दे दी है। टर्मिनल में सालाना 50 लाख टन की क्षमता होगी। किस राज्य में देश के पहले दिशा पुलिस स्टेशन का उद्घाटन किया जाएगा? क्वेश्चन नंबर चवालीस है और इसका सही आंसर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि भारत का सबसे ऊंचा एटीसी टावर जो है कहाँ बनाया गया है? तो यह टावर बताना है कहाँ पर बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर 45 का सही आंसर है दिल्ली, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है, दिल्ली आपका राइट आंसर है। भारत का पहला टाइम बैंक कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो टाइम बैंक स्थापित किया जाएगा भारत का पहला कहाँ पर किया जाएगा? क्वेश्चन नंबर छियालीस, तो मध्य प्रदेश आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। मध्य प्रदेश में देश का पहला टाइम बैंक खोला जाएगा। इस टाइम बैंक में आप अपनी इच्छा अनुसार कोई स्वैच्छिक सेवा देंगे और इसके बदले आपके खाते में उतने ही घंटे जमा कर दिए जाएंगे जिनका लाभ आप ऐसी ही किसी सेवा के लिए कभी भी ले सकेंगे। भारत का पहला जिला कूलिंग सिस्टम कहाँ बनाया गया है? क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है और इसका जो सही आंसर है भाई आपका विकल्प नंबर डी आंध्र प्रदेश आपका यहाँ पर राइट आंसर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के अमरावती में शुरू किया गया भारत का पहला जिला कूलिंग सिस्टम। आंध्र प्रदेश सरकार ने संयुक्त अरब अमीरात की company national central cooling company PJSC के साथ अमरावती की ग्रीनफील्ड सिटी को जिला कूलिंग समाधान प्रदान करने के लिए 30 वर्षीय रियासती समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। देश का देश में सोलर रूफटॉप स्थापित करने में किस राज्य के राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है? तो पहला स्थान हासिल किया है वह राज्य बताना है कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर अड़तालीस और अड़तालीस का राइट आंसर बताना है क्या है इसका सही आंसर। तो क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का सही आंसर गुजरात, विकल्प नंबर डी। भारत का पहला डिजिटल गार्डन कहाँ बनाया गया है? क्वेश्चन नंबर है आपका उनचास। भारत का पहला डिजिटल गार्डन कहाँ बनाया गया है? केरल, गुजरात, पश्चिम बंगाल, नई दिल्ली। क्वेश्चन नंबर उनचास का सही आंसर विकल्प नंबर एक केरल आपका सही आंसर है। देश का पहला डिजिटल गार्डन पेड़ों पर लगे क्यूआर कोड को स्कैन करते ही मिलेगी पूरी जानकारी। और अगला क्वेश्चन है कि भारत को सबसे लंबी नदी रोपवे का उद्घाटन किस राज्य में हुआ है? तो किस राज्य में हुआ है यह आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 50 है और इसका सही आंसर है आपका विकल्प नंबर एक यानी कि असम। असम आपका सही आंसर है। असम के गुवाहाटी को सोमवार को देश का सबसे लंबा रिवर रोपवे तारों के जरिए नदी पार कराने वाला वाहन मिल गया है, जहां ब्रह्मपुत्र नदी के दो किनारों को आपस में जोड़ेगा। लगभग छप्पन करोड़ की लागत से बना यह रोपवे एक दशमलव आठ किलोमीटर की दूरी तय कराएगा। भारत का पहला किसान आयोग आ, किस राज्य ने स्थापित किया है? भारत का पहला किसान आयोग किस राज्य ने स्थापित किया है? क्वेश्चन नंबर वन है, क्वेश्चन फिफ्टी वन, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्या है इसका राइट आंसर? तो आपका राइट आंसर है मेघालय, विकल्प नंबर डी आपका राइट आंसर है मेघालय आपका सही आंसर। भारत का पहला डिजाइन डेवलप केंद्र कहाँ खोला जाएगा यह बताना है। तो क्वेश्चन नंबर बावन का आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर क्या है राइट आंसर बी यानी कि सूरत गुजरात आपका राइट आंसर है। भारत का पहला डिजाइन डेवलपमेंट सेंटर फैनसेवा फैनरोबा टेक्सटाइल शहर सूरत में लॉन्च किया गया है। केंद्र फैशन डिजाइन क्षेत्र के क्षेत्र में शहर को बढ़ावा देगा। और अगला क्वेश्चन है भारत का पहला ग्लास ब्रिज कहाँ बनाया जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर तिरपन है और इसका सही आंसर है क्या है राइट आंसर? उत्तराखंड ऋषिकेश आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर है चौवन, भारत की पहली ग्रीन कार लोन की शुरुआत किस बैंक ने की है? तो वह बैंक का नाम बताइए। क्वेश्चन नंबर है आपका चौवन और चौवन का सही आंसर है एसबीआई। एसबीआई विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है। एसबीआई ने अपना पहला ग्रीन कार लोन योजना लॉन्च की है। बैंक की योजना इलेक्ट्रिक गाड़ियां खरीदने के लिए लोगों को प्रोत्साहित करना है। इस उद्देश्य से एसबीआई मौजूदा योजना की तुलना में कम ब्याज दरों वाले कार लोन की पेशकश कर रहा है। अगला क्वेश्चन है मोबाइल पर चालू बैंक खाता खोलने की सुविधा देने वाला भारत का पहला बैंक कौन बन गया है? क्वेश्चन नंबर पचपन है और इसका जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर डी क्या है? इंडस इंड बैंक आपका यहाँ पर राइट आंसर है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा। भारत का सबसे ऊंचा स्काई साइकिलिंग ट्रैक कहाँ बनाया गया है? क्वेश्चन नंबर छप्पन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसका जो सही आंसर है वह बताना है क्वेश्चन नंबर छप्पन, तो मनाली विकल्प नंबर सी सही आंसर है। भारत का पहला इंडियन ट्रेड वीमेन सेंटर कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर संतावन है और इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर संतावन का विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है कोझिकोड केरल आपके यहाँ पर राइट आंसर है, केरल, केरल में स्थापित किया जाएगा। और अगला क्वेश्चन है अपने यहाँ पर भारत का पहला संगीत संग्रहालय कहाँ खोला गया है? तो क्वेश्चन नंबर अंठावन का सही आंसर भारत का पहला संगीत संग्रहालय कहाँ पर खोला गया है? तो यह खोला गया है आपका यहाँ पर थ्रू बिहारी बिहारी तमिलनाडु आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला रोगाणुरोधी प्रतिरोध हब कहाँ खोला गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनसठ, और इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर उनसठ का विकल्प नंबर सी कोलकाता पश्चिम बंगाल आपका राइट आंसर है। यहाँ पर भारत का पहला रोगाणुरोधी प्रतिरोध हब खोला गया है। और अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली निजी ट्रेन का नाम क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत की पहली निजी ट्रेन का नाम बताना है। क्वेश्चन नंबर साठ का सही आंसर है तेजस एक्सप्रेस, यानी कि विकल्प नंबर सी सही आंसर है। भारतीय रेल ने रेलवे ने एक सौ छियासठ साल के इतिहास में पहला सबसे बड़ा बदलाव प्राइवेट ट्रेन चलाने का किया गया है। पहली प्राइवेट ट्रेन तेजस एक्सप्रेस नवंबर में अहमदाबाद और मुंबई के बीच चल सकती है। केंद्र सरकार ने इस ट्रेन को I R C T C को लीज पर दिया है। अगला क्वेश्चन है, रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? क्वेश्चन नंबर है इकसठ और इकसठ का सही आंसर है जावेद अख्तर, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है जावेद अख्तर। अगला क्वेश्चन है, क्या है यहाँ पर अगला क्वेश्चन, किस राज्य ने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस 2019 की रैंकिंग में पहला स्थान प्राप्त किया? क्वेश्चन नंबर है बासठ, असम, गुजरात, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो इसका जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर सी, यानी कि आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारत के बाहर दुनिया का पहला योग विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो यहाँ पर घोषणा की गई है और क्वेश्चन नंबर है तिरसठ और तिरसठ का सही आंसर अमेरिका के लॉस एंजल्स आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है। भारत का पहला राष्ट्रीय युद्ध स्मारक कहाँ बनाया गया है, यह आपको बताना है। भारत का पहला राष्ट्रीय युद्ध स्मारक कहाँ पर बनाया गया है? क्वेश्चन नंबर है चौसठ और सही आंसर है विकल्प नंबर डी, नई दिल्ली इंडिया गेट के पास आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली semi high speed speed train का नाम क्या है? तो इसे स्पीड ट्रेन का नाम बताना है क्वेश्चन नंबर पैंसठ और इस ट्रेन का नाम क्या है यह बताना, तो इसका नाम है भा, Vande Bharat express. Vande Bharat express right answer विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के वन विभाग ने भारत का पहला लाइकेन पार्क विकसित किया है? तो उत्तराखंड, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो किस राज्य के वन विभाग ने भारत का पहला लाइकेन पार्क स्थापित या विकसित किया है? तो आपका सही आंसर है उत्तराखंड, विकल्प नंबर एक यहाँ पर सही आंसर है।
देहरादून उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में नैनावीराम पर्वतीय इलाके मुनस्यारी में राज्य के वन विभाग के अनुसंधान प्रकोष्ठ ने देश का पहला कवक उद्यान विकसित किया है। कवक लाइकेन एक प्रकार की वनस्पति है, यह पेड़ों के तनों, दीवारों, चट्टानों, मिट्टी पर पनपता है। भारत का पहला फ्लोटिंग बास्केटबॉल कोर्ट कहाँ शुरू किया गया है, यह आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर सड़सठ और इसका सही आंसर है मुंबई महाराष्ट्र। आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी राइट आंसर है मुंबई महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि भारत का पहला ह्यूमनाइटेड पुलिस रोबोट का उद्घाटन किस राज्य ने किया है? तो भारत का पहला ह्यूमनाइड पुलिस पुलिस रोबोट का उद्घाटन किस राज्य ने किया है? तो आपका राइट आंसर है केरल, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है केरल। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि भारत की सबसे लंबी एलपीजी पाइपलाइन की आधारशिला कहाँ रखी गई? तो कहाँ पर रखी गई, इसका आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर और इसका सही आंसर है विकल्प नंबर एक गोरखपुर, कांडला गोरखपुर है जो है आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्तर है कि भारत की पहली रोबोटिक सर्जरी सेवा किस अस्पताल में शुरू हुई है? तो क्वेश्चन नंबर सत्तर का यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर एक, यानी कि क्या है राइट आंसर, सफदरगंज आपका यहाँ पर राइट आंसर है। यहाँ पर देख लें, सफदरगंज अस्पताल में रोबोटिक सर्जरी सुविधा का उद्घाटन किया है। सरकारी विज्ञप्ति के अनुसार भारत में केंद्र सरकार का यह पहला अस्पताल है जहां सभी गरीब मरीजों के लिए मुफ्त उत्पन्न रोबोट सर्जरी सुविधा शुरू की गई है। अगर आप ऑलरेडी पहले से revision कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके लिए संकल्प बैच स्टार्ट हो गया है आपका 28 दिसंबर से। यहाँ भी आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियर सेशन होता है जिसमें आपके लिए दो घंटे आपका जो है डाउट क्लियर सेशन होता है और 28 दिसंबर से यह बैच आपका शुरू हो गया है। अगर आप MPPSC की तैयारी शुरू कर रहे हैं एंड डेडिकेटेड गाइडेंस चाहते हैं तो आपको मेगा फाउंडेशन बैच कोर्स से जो है यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है पाँच जनवरी से। इसमें आपको मिलेंगी Live classes और एमपी के टॉप एजुकेटर हैं, फ्री पीडीएफ है, नोट्स हैं, वीकली मेगा क्विज भी आपके लिए यहाँ पर उपलब्ध हैं। तो अगर यहाँ पर एक बैच कोर्स की और बात करें स्वप्न पूर्ति, इसमें आपको जो है पैंतीस दिन का आपका बैच कोर्स है जिसमें आपकी तैयारी करवाई जाएगी, जिसमें आपको मेंस की कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए आंसर राइटिंग के साथ आपकी 35 दिनों में इसकी जो है तैयारी करवाई जाएगी। तो यह बैच कोर्स भी आपका शुरू हो रहा है स्वप्न पूर्ति। एकेडमी में आपको अपने घर में बैठे एमपी के टॉप एजुकेटर से पढ़ने का मौका मिलता है और एम एजुकेटर जैसे शुभम जी हैं, यहाँ पर शुभम गुप्ता जी हैं, अभिषेक जी हैं, अमित जी हैं, एमपी के एक जो है टॉप एजुकेटर हैं।
आइए तो अब जान लेते हैं कि Unacademy का सब्सक्रिप्शन कैसे लेते हैं। बस आपके लिए प्ले स्टोर से Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। इसमें आपको MPPSC सिलेक्ट करना है, फिर आपके लिए जो है प्लस पर क्लिक करना है। प्लस पर आप जो है इस पर जाकर आपको आप यहाँ से अपनी मनपसंद की जो बैच है वह आप यहाँ पर चयन कर लें। फिर आपके लिए गेट सब्सक्रिप्शन पर यहाँ पर क्लिक करना है। इसमें आपके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर ये आपकी जो है कोर्स की प्राइस है। इस प्रकार आपके जो है कोर्स है एक महीने का, तीन महीने का, छह महीने का, बारह महीने का और चौबीस महीने का। इसमें आपके लिए SUMITJAIN रेफरल कोड अगर आप करते यूज करते हैं SUMITJAIN रेफरल कोड तो आपके लिए यहाँ पर दस परसेंट ऑफ में यह कोर्स आपके लिए उपलब्ध है। तो यहाँ पर 10 परसेंट डिस्काउंट के साथ आप Unacademy पर पढ़ना शुरू करें। तो फिर देरी किस बात की है दोस्तों, आज ही Unacademy ऐप डाउनलोड कर लें और MPPSC Vyapam से संबंधित किसी परीक्षा की तैयारी आप अच्छे से कर सकते हैं Unacademy ऐप के साथ। तो इस प्रकार आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है टेलीग्राम ग्रुप की, तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन अवश्य कर लें। वहीं पर आपके लिए पीडीएफ और जो भी स्टडी मटेरियल रहता है वह सभी आपके लिए टेलीग्राम ग्रुप में ही उपलब्ध कराया जाता है, तो टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोगों के लिए धन्यवाद। जय हिंद।